नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज मैं आपको राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर की ओर से एक विशेष न्यूज़ लेकर के आया हूँ। जी हाँ, ये आज का नोटिफिकेशन है, आज दिनांक 10/10/2022 को जारी हुआ है। इसके अंदर साथियों बात कर रखी है समान पात्रता परीक्षा सीनियर सेकेंडरी स्तर 2022, यानी कि साथियों जो हमारे राजस्थान में सीईटी लागू किया है उसका कक्षा 12वीं पास विद्यार्थियों के लिए सिलेबस, परीक्षा का समय सारणी, कौन-कौन से डिपार्टमेंट है, कब से फॉर्म भरे जाएंगे, एग्ज़ाम कब होगा, क्या-क्या सिलेबस है, इनके बारे में बात इस सेशन में पूरी पूरी आपको बताने जा रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो कक्षा 12वीं पास विद्यार्थियों के लिए जो सीईटी एग्ज़ाम है उसके अंदर कौन-कौन से पद है। तो सबसे पहला पद है राजस्थान वन अधीनस्थ सेवा, यानी कि जो वनपाल की भर्ती है साथियों उसके लिए सीईटी एग्ज़ाम ज़रूरी है। जो आने वाली वनपाल एग्ज़ाम होगा उसके लिए, एक वनपाल का अभी जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए नहीं, नेक्स्ट जो विज्ञप्ति आएगी वनपाल की उसके लिए सीईटी अनिवार्य रहेगा। साथ ही साथ दूसरा है राजस्थान अल्पसंख्यक मामलात अधीनस्थ सेवा, यानी कि जो छात्रावास अधीक्षक की भर्ती आती है उसके लिए सीईटी अनिवार्य रहेगा। तीसरा पद है राजस्थान सचिवालय लिपिकीय वर्ग, यानी कि लिपिक ग्रेड सेकंड एलडीसी, इनके लिए भी यह एग्ज़ाम अनिवार्य है। साथ है राजस्थान अधीनस्थ कार्यालय लिपिक जो वर्ग है कनिष्ठ सहायक का पद आता है उसके लिए भी सीईटी अनिवार्य कर दिया गया है। ये सब की सब भर्तियां ट्वेल्थ पास की है। अगला आता है आरपीएससी एलडीसी, यानी कि राजस्थान लोक सेवा आयोग के अंदर जो लिपिक सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम होता है, इसके साथियों बहुत शानदार वैकेंसी आने वाली है, जिसके लिए भी ये सीईटी लागू कर दिया है। छठा पद है राजस्थान आबकारी अधीनस्थ सेवा, इसके लिए जमादार ग्रेड सेकंड पोस्ट आती है, उसके लिए भी सीईटी अनिवार्य है। और राजस्थान पुलिस अधीनस्थ सेवा के अंदर जो कांस्टेबल की परीक्षा होती है उसके लिए भी सीईटी एग्ज़ाम अनिवार्य कर दिया गया है। ये सब की सब भर्तियां सीनियर सेकेंडरी स्तर की है, तो सीईटी इस एग्ज़ाम के इन भर्तियों के लिए सीईटी अपने पास होना अनिवार्य है। तो ये तो हो गए पद। अब अपन बात करते हैं कि इसका क्या सिस्टम है। तो देखिए, बात कर लेते हैं कि सीईटी के लिए ऑनलाइन आवेदन, परीक्षा शुल्क जमा कराने और ऑनलाइन आवेदन भरने की तिथि क्या है। तो साथियों, यह आपके एग्ज़ाम जो है फॉर्म भरने की तिथि 12/10/2022 से 11/11/2022 तक में फॉर्म भर सकते हैं।
और ऑनलाइन आवेदन 12/10/2022 से दिनांक 11/10/2022 को बोर्ड की वेबसाइट पर भरे जाएंगे ऑनलाइन, ठीक है। और ये परीक्षा शुल्क जमा कराने की तिथि हो गई, दोनों ही एक ही डेट है सेम है। फिर आता है परीक्षा का आयोजन, इनके साथ ही अपनी परीक्षा देखो संभावित डेट दे रखी है 18 फरवरी, 19 फरवरी 2023, 25 फरवरी 2023 और 26 फरवरी 2023, यानी कि यह एग्ज़ाम चार तिथियों में कराया जाएगा। इससे संबंधित जो विस्तृत सूचना होगी वो बोर्ड की वेबसाइट पर डाल दी जाएगी। यदि परीक्षा में एक से अधिक चरणों में आयोजित होती है तो नॉर्मलाइजेशन की कार्रवाई की जाएगी, यानी कि नॉर्मलाइजेशन होगा एग्ज़ाम के अंदर। अगर एग्ज़ाम अलग अलग शिफ्ट में होगा तो पेपर को एक बनाने के लिए किसी के नंबर बढ़ेंगे, किसी के नंबर घटेंगे। तो इस प्रकार का जो सिस्टम जो रीट में अभी जारी किया था या ग्राम सेवक में जो था वो सिस्टम अब की बार इसमें भी सीईटी में भी है। बाकी प्रवेश पत्र संबंधित जानकारी वगैरह बता रखी है वो अपने साइड पर बता दी जाएगी, यानी कि जब आएगा तब। आगे देखिए, अब बात करते हैं कि परीक्षा की स्कीम क्या है। समान पात्रता परीक्षा है जो सीनियर सेकेंडरी स्तर हेतु है, इसकी क्या स्कीम है? तो साथियों अपने कुल प्रश्न आएंगे डेढ़ सौ और कुल अंक होंगे तीन सौ और समय रहेगा तीन घंटे का, यानी कि अपने तीन घंटे का पेपर होगा, डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे और कुल तीन सौ अंक होंगे। प्रश्न देखो यहाँ लिखा हुआ है सभी प्रश्न बहुविकल्पी होंगे, यानी कि सभी के प्रश्न ऑप्शन वाले अबसद वाले होंगे। इसमें नकारात्मक अंकन नेगेटिव मार्किंग नहीं है। जी हाँ साथियों, सीईटी जो सेकेंडरी स्तर का है इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है और सभी प्रश्नों का जो स्तर रहेगा वो रहेगा सीनियर सेकेंडरी स्तर का। सीनियर सेकेंडरी का मतलब है ट्वेल्थ स्तर के प्रश्न रहेंगे, यानी कि हमारे जो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताबें चलती है कक्षा छः से बारहवीं तक, तो उनमें से ये जो हमारे सिलेबस का पॉइंट रहेगा तो उनमें से क्वेश्चन आने के चांस ज़्यादा रहेंगे। देखिए इसमें सिलेबस के बारे में दे रखा है राजस्थान का इतिहास, राजस्थान की कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा, विरासत, भारत एवं राजस्थान का भूगोल, राजस्थान के विशेष बल के साथ भारत का राजनीतिक व्यवस्था, राजस्थान की अर्थव्यवस्था, दैनिक विज्ञान, तार्किक विवेचन और मानसिक योग्यता यानी कि रीजनिंग और मैथ, सामान्य हिंदी, जनरल इंग्लिश यानी कि सामान्य अंग्रेजी, कंप्यूटर का ज्ञान और समसामयिकी घटनाएं। ये है सिलेबस के बड़े बड़े पॉइंट। अब इनमें क्या क्या पढ़ना है तो देखिए इसमें बात करें तो मैंने पूरे सिलेबस को आपके सामने टॉपिक वाइज विस्तार से बताया गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं पाठ्यक्रम का विवरण।
सबसे पहले देखो राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा और विरासत। इस टॉपिक के अंदर अपने को पढ़ना है प्राचीन सभ्यताएं। सभ्यता में कालीबंगा, आहाड़, गणेश्वर, बालाथल और बैराठ। फिर है राजस्थान के इतिहास की महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएं, प्रमुख राजवंश, उनकी प्रशासनिक राजव्यवस्था, सामाजिक सांस्कृतिक आयाम, स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताएं, किले, स्मारक, चित्रकलाएं और हस्तशिल्प। ये है राजस्थान के इतिहास से संबंधित जो पॉइंट है वो वाले। फिर राजस्थान में जो स्वतंत्रता आंदोलन हो रखे हैं उनके बारे में, राजनीतिक जो जनजागरण है उनके बारे में, प्रजामंडल है उनके बारे में, राजस्थान का एकीकरण है उनके बारे में, राजस्थान की बोलियां और साहित्य है इनके बारे में, लोक संगीत, लोक नृत्य, राजस्थान के संत, कवि, योद्धा, लोक देवता, लोक देवियाँ, मेले, त्यौहार, रीति रिवाज, वेशभूषा, आभूषण। ये है कला संस्कृति का टॉपिक। इसके बाद अपने को पढ़ना है इसके अंदर राजस्थान और भारत के भूगोल में क्या क्या पढ़ना है। तो भारत का भौतिक स्वरूप, जिसमें पर्वत, पठार, मरुस्थल, मैदान, नदियां, बांध, झीलें, सागर, वन्य जीव और अभ्यारण्य, ये सब पढ़ने हैं भारत के। साथ ही साथ राजस्थान के भौतिक स्वरूप, जलवायु, दिशाएं, वनस्पति, मृदा, नदियां, बांध, झीलें, राजस्थान के प्राकृतिक संसाधन, खनिज संपदा, वन संपदा, जल संसाधन, पशु संपदा, वन्य जीव संरक्षण, जनसंख्या वृद्धि, घनत्व, साक्षरता, लिंगानुपात, प्रमुख जनजातियों और राजस्थान में पर्यटन। कुल मिला के देखें तो ए टू जेड पॉइंट जो है जी के संबंधित सारे के सारे दे रखे हैं। फिर दे रखा है राजस्थान के विशेष बल के साथ राज व्यवस्था, जिसमें भारत का संविधान की प्रकृति, प्रस्तावना या उद्देशिका, मौलिक अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, मौलिक कर्तव्य, राजस्थान की राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, राज्य विधानसभा, उच्च न्यायालय, राजस्थान लोक सेवा आयोग, राजस्थान निर्वाचन आयोग, राज्य सूचना आयोग, राज्य मानवाधिकार आयोग, राज्य का मुख्य सचिव, जिला प्रशासन, स्थानीय स्वशासन या पंचायती राज। मतलब संविधान में बात करें तो अपने राज्यपाल है, मुख्यमंत्री है, राज्य विधानसभा है, उच्च न्यायालय है, सभी के सभी पढ़ने हैं। निर्वाचन मंडल है, राज्य सूचना आयोग है, मानवाधिकार आयोग है, पंचायती राज है। तो देखा जाए तो बड़े से बड़ा देखा जाए सिलेबस बहुत ज़्यादा डाल रखा है, तो अपने को मेहनत कुल मिलाकर के बहुत अच्छे से करनी पड़ेगी। इसके बाद अपने बात करते हैं राजस्थान की अर्थव्यवस्था।
इकोनॉमिक्स, अर्थव्यवस्था के अंदर अपने राजस्थान में जो कृषि होती है, कृषि पर आधारित आर्थिक विकास की प्रमुख फसलें हैं, कृषि आधारित उद्योग है, सिंचाई परियोजनाएं है, मरुभूमि विकास परियोजनाएं है, हस्तशिल्प उद्योग है, बेरोजगारी है, सूखा है, अकाल है, ये सारे के सारे टॉपिक दे रखे हैं। साथ ही साथ जो कल्याणकारी योजनाएं जैसे महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, मनरेगा, विकास संस्थाएं, लघु उद्योग, वित्तीय संस्थाएं, पंचायती राज संस्थाओं संबंधित ग्रामीण विकास की भूमिका। साथ ही साथ राजस्थान की औद्योगिक उद्योग और औद्योगिक विकास में लघु उद्योग, ग्रामोद्योग, लघु और कुटीर उद्योग, राजस्थान में ऊर्जा के स्रोत, जल ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, अणु ऊर्जा, सौर ऊर्जा, तो ये भी सारा का सारा पॉइंट डाल रखा है। इसके बाद देखिए अगला टॉपिक अपना सिलेबस का पॉइंट है, वो है सामान्य विज्ञान, दैनिक विज्ञान। साथियों दैनिक विज्ञान की बात करें तो कक्षा आठ से लेकर के दस तक की जो विज्ञान की किताबें हैं उसके अंदर जो जो पॉइंट दे रखे हैं पार्ट वाइज सारे के सारे डाल रखे हैं, जैसे भौतिक और रासायनिक परिवर्तन, ऑक्सीकरण, अपचयन, उत्प्रेरक, धातु, यौगिक, सामान्य जीवन में प्रयुक्त रसायन, कार्बन और महत्वपूर्ण यौगिक, हाइड्रोकार्बन, कार्बन के अपरूप, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सीएनजी, बहुलक, साबुन अपमार्जक, प्रकाश का परावर्तन, इनके नियम, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, दृष्टि दोष, लेंस, अंतरिक्ष, अंतरिक्ष से संबंधित कार्यक्रम, सूचना प्रौद्योगिकी। साथ में अगला जो है उसमें डाल दे रखा है बायोलॉजी के बारे में, अनुवांशिकी में ग्रेगर जॉन मेंडल का पूरा का पूरा दे रखा है, गुणसूत्रों वाला संरचना, न्यूक्लिक अम्ल, प्रोटीन, मनुष्य में लिंग निर्धारण, पर्यावरण, पारिस्थितिकी संरचना, पारिस्थितिकी तंत्र, जैविक घटक, परिस्थिति तंत्र में ऊर्जा प्रवाह, भू रासायनिक चक्र, जैव प्रौद्योगिकी, नई पादप के में परिवर्तन, ट्रांसजेनिक जीव जंतुओं का आर्थिक महत्व, पादपों का आर्थिक महत्व, रक्त समूह, रक्ताधान, आरएच कारक, मानव रोग, कुपोषण और साथ में दे रखा है मानव स्वास्थ्य, रोग एवं उनके निराकरण। मतलब कक्षा आठ से दसवीं तक के साइंस के एक एक पार्ट को इसमें डाल रखा है। तो इसके साथ अब अपना अगला पॉइंट आता है तार्किक विवेचन और मानसिक योग्यता। देखिए साथियों यहाँ लिखा नहीं है गणित, लेकिन लिख दिया तार्किक विवेचन और मानसिक योग्यता, और इसमें गणित के देखिए पॉइंट बताता हूँ मैं आपको। गणित के वैदिक गणित से पूर्ण वर्ग संख्याओं के वर्ग, घनमूल, घनफल छः अंकों तक, बहुपद गुणनखंड, बहुपद के गुणनखंड, समीकरण, द्विघात समीकरण, लघुगणक, अनुपात समानुपात, प्रतिशत, लाभ हानि, साझा सरल ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, बट्टा, एक बिंदु पर बनने वाले कोण, रेखाएं, सरल आकृति, त्रिभुज, सर्वांग समता, समरूप, कार्तीय निर्देशांक पद्धति, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, दो बिंदुओं की मध्य दूरी का आंतरिक और बाह्य विभाजन, वृत्त की परिधि, क्षेत्रफल, गोला, घनाभ, शंकु, बेलन के क्षेत्रफल और आयतन, कोण उनके माप, त्रिकोणमितीय, साइन थीटा, कॉस थीटा, त्रिकोणमिति पर आधारित समस्याएं, आंकड़े पर निरूपण, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, माध्य विचलन वगैरह सब कुछ डाल रखा है। मतलब कुल मिलाकर देखें तो दसवीं तक की गणित के एक एक पॉइंट को यहाँ पर दे रखा है। साथ ही साथ मानसिक योग्यता और तार्किक विश्लेषण योग्यता मतलब सामान्य रीजनिंग भी इसमें दे रखी है। तो अपने को ये तो हो गया एक सिलेबस का आधा पार्ट। इसके बाद बात करते हैं, देखो इसमें अपने को लैंग्वेज आएगी, इनकी हिंदी के क्वेश्चन आएंगे, हिंदी भाषा होगी जिसमें संधि, संधि विच्छेद, सामासिक पद, समास विग्रह, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची, विलोम, अनेकार्थ, युग्म शब्द, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, शुद्धि, अशुद्धि, शब्द गति, वाक्य अशुद्धि, वाक्यांश के एक शब्द, व्याख्यागत अशुद्धि के कारण, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, अंग्रेजी में परिभाषिक शब्दावलियाँ, समानार्थक शब्द और कार्यालय पत्र, ये सब कुछ हिंदी में डाल रखा है। जो एलडीसी का सिलेबस है वो सेम टू सेम है। इसी प्रकार इंग्लिश भी है जिसमें जनरल इंग्लिश है, टेंस है, वॉइस है, नरेशन है, आर्टिकल्स है, प्रीपोजिशन है, ट्रांसलेशन है सिंपल, और टेक्निकल टर्म्स है, सिनो एटोनॉम सिनोनॉम्स है, वन वर्ड है, कंप्रोहेजेशन है, और साथ ही साथ officially letter, demo demi officially और जो नोटिस वगैरह होते हैं, जो शब्दावली है इंग्लिश की वो सेम टू सेम डाल रखी है एलडीसी वाली पूरी की पूरी। फिर अपने इसमें पॉइंट की बात करें आखिर तो कंप्यूटर के अंदर कंप्यूटर की पीढ़ियाँ हैं, कंप्यूटर के पार्ट है जिसमें RAM, ROM, file system, input output, MS, MS में देखो एमएस के अंदर वर्ड है, एक्सेल है, सीट है, पावर पॉइंट है, इनकी जो कंप्यूटर का बेसिक पूरा नॉलेज होता है वो सारा का सारा इसके अंदर क्वेश्चन अपने आएंगे, पूरा पढ़ना पड़ेगा। और साथ में देखो साथियों ये पॉइंट दे रखा है राजस्थान का करंट समसामयिकी मुद्दे, इसमें अपने राजस्थान, भारत और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की प्रमुख समसामयिक घटनाएं, वर्तमान में चर्चित व्यक्ति, स्थान, संस्थाएं, खेलकूद संबंधी गतिविधियां इसमें शामिल रहेगी। तो ये है अपना कुल मिलाकर के पूरा का पूरा सीईटी का अपना सिलेबस, जिसके अंदर अपने बात की सिलेबस की कि सीईटी के अंदर क्या-क्या पॉइंट अपने को पढ़ने हैं। ठीक है, अब अपन बात करते हैं कि सीईटी में इतना सारा सिलेबस है तो क्या हम इसको चार महीने में किस प्रकार से कवर कर पाएंगे। इसकी रणनीति के लिए मैं आपको अगली स्लाइड पे लेकर जाता हूँ। अपने पास में कुल मिलाकर के अट्ठारह दस दो हज़ार बाईस से अपन मान लेते हैं अठारह दो दो हज़ार तेईस, कुल मिलाकर के अपने पास अठारह दस से ग्यारह बारह एक और दो, कुल मिलाकर के चार महीने है अपने पास इस एग्ज़ाम को तैयार करने के लिए। और अगर अपने ये C E T exam twelfth pass का पास नहीं किया तो एक भी वैकेंसी नहीं है राजस्थान की ऐसी जिसमें अपन एग्ज़ाम दे सकेंगे। तो ये हंड्रेड परसेंट इसको अपने को क्लियर करना है और इसके लिए क्या रणनीति रहेगी, कौन सी बुक पढ़नी है, वो बात करेंगे अपन नेक्स्ट सेक्शन के अंदर।